I know movie आ गई है, लोगों ने देख भी ली है, बहुत सारे लोगों ने इसका रिव्यू भी कर दिया है और शायद कहीं पर ये थिएटर्स में लगी हो सकती है, नहीं भी लगी हो सकती है। मतलब काफ़ी टाइम हो गया है मूवी को आए हुए और मैंने भी इसे बहुत पहले देख लिया था, रिव्यू नहीं कर पाया क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो लाइफ में चल रही हैं। ट्रांसफ़र जो है वो हुआ, उसको लेकर भाई साहब मुझे लगा कि यार इसका बाद में ही रिव्यू करेंगे। इसको बना के मतलब अपनी जो कॉपी है उसके अंदर मैंने लिख लिया था कि भाई रिव्यू के बारे में इसमें क्या क्या मुझे बोलना है। बट जैसे ही मुझे टाइम मिला इसके ऊपर, भाई मुझे इसलिए बोलना था क्योंकि इस मूवी में जिस तरीके का कंटेंट हमें देखने को मिल रहा है, जिस तरीके की मानसिकता Bollywood जो है वो लोगों को परोस रहा है, उससे सचेत होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। खैर काफ़ी सारी जो मूवीज़ हैं वो ऑलरेडी इन दिनों में आई हैं। अभी फ़िलहाल दो मूवी गदर टू और ओ एम जी टू काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में हैं, उनके बारे में भी हम बात करेंगे। बट फ़िलहाल रॉकी एंड रानी की जो कहानी है उसके बारे में हम चर्चा कर लेते हैं। जो इसकी कहानी है उसके बारे में अगर हम बात करें तो रॉकी नाम का एक व्यक्ति है जिसको प्ले किया Ranveer Singh ने। अब ये काफ़ी ज़्यादा अमीर है जो रॉकी है, लेकिन जो इसके परिवार की सोच है वो काफ़ी ज़्यादा घटिया है औरतों को लेकर। वही औरतों को वो सर पे पल्लू रखने को कहते हैं, जो काफ़ी ज़्यादा एक रिग्रेसिव सोच है। बिल औरतों को दबाया जा रहा है, उनको आगे नहीं लेके जा रहा, आगे नहीं लेके जाया जा रहा, और सर पे पल्लू रखना बहुत ज़्यादा एक दबाने वाली बात आ जाती है। एज़ पर दिस मूवी, ये जो मूवी हमें देखने को मिल रहा है और जो इसकी सोच है इसके परिवार की, वो औरतों को अपने घर में ही रखती है, उनको आगे नहीं जाने देती। ये सब चीज़ें हमें देखने को मिल रही हैं इस मूवी के मूवी में। अब दूसरी तरफ एक रानी है जिसको प्ले किया Alia Bhatt ने, काफ़ी ज़्यादा लिबरल दिखाई गई है। एक मंत्री, एक रिपोर्टर है, एक मंत्री जब इसके यहाँ पर इंटरव्यू देने के लिए आते हैं तो रिपोर्टर जो मतलब ये जो रानी है उससे सवाल पूछती है कि जो रेप हो रहे हैं वो क्यों हो रहे हैं। अब मंत्री को जिस तरीके का भाषण देते हुए दिखाया गया कि भाई ये जो रेप है वो औरतों की वजह से हो रहे हैं, उनको ऐसे ऐसे कपड़े नहीं पहनने चाहिए, वो वो पुरानी जो सोच मैं मैं वो सोच देख रहा था ना, मुझे लगा कि यार ये वही घिसी पिटी लाइन जो है ये बुलवाएंगे कि एक सत्तर साल की औरत है, एक छोटी बच्ची है, उनका क्या कसूर है। ये सब चीज़ें वो हमें देखने को मिल रही है कि एक मंत्री को, कि मंत्री कैसे गलत हो सकता है, आ, उसको कैसे गलत दिखाया जाए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो देखो यार, जो तुम मंत्री के ऊपर ये सब चीज़ दिखाते हैं, जो आ, हमारे देश में जो मंत्री होते हैं उन जिनको हम चुन कर आगे भेजते हैं, या तो तुम चुन ही क्यों रहे हो उनको भाई सब, सीधी सी बात है ना, मत चुनो उनको, पहले तो चुन लो, फिर उनको बुलाओ, फिर उनको ऐसे दिखाना कि यार देखो कितने ज़्यादा ख़राब हैं जो मंत्री हैं, वो कितने ज़्यादा भ्रष्ट हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो यार चुन के ही हम भेज रहे हैं उनको, कितनी एक चीज़ दिखा रहे हैं कि भाई उनकी गलती नहीं है कि भाई वो मंत्री वैसा है, गलती फिर तो हमारी हुई ना, हमने उनको आगे चुन के भेज दिया। ये सब चीज़ें सोचनी चाहिए पहले। अब चलो इसके बारे में बात करेंगे। अब यहाँ पर जो है वो रानी की जो सोच है या फिर जो उसके परिवार की जो सोच है वो काफ़ी ज़्यादा लिबरल है। लिबरल इन द सेंस कि वो भाई साहब औरतों को बहुत ज़्यादा मॉडर्नाइजेशन की ओर देखना चाहते हैं, जैसा इसमें हमें देखने को मिलेगा।
अब जो Rocky और रानी वो एक दूसरे से प्यार कर बैठते हैं। प्यार कैसे कर बैठते हैं उनके पीछे भी एक स्टोरी दिखाई गई है, उनके दादा उनकी दादी को लेकर जो भी है। अब जब ये प्यार करते हैं तो उनकी दो दोनों परिवार हैं, उनकी सोच एकदम अलग है, वो कैसे एक दूसरे से मतलब घुले मिलेंगे, ये सब चीज़ें जो है वो इस मूवी में देखने को मिल रही है। आप देख सकते हैं अगर आपके आसपास कहीं थिएटर में ये मूवी लगी हो, शायद लगी हो भी सकती है, लेकिन गदर टू और ओ एम जी टू की वजह से शायद ये मूवी हट भी गई हो। अब जो Karan Johar जो है वो आप लोगों को क्लियरिटी देना चाह रहा है कि देखो आपको ऐसे मॉडर्न बनना चाहिए। मॉडर्न कैसे बनेंगे कि अगर जो घर में कि कोई औरत है वो अपने सर पे पल्लू रख रही है, चुन्नी रख रही है, तो वो बहुत ज़्यादा गलत है, वो बहुत ज़्यादा दबाने वाली बात है, वो चुन्नी ना ही रखे। ये सोच है वाकई में, मुझे ये सोच दिखी। दूसरी सोच इसमें ये दिखाई गई कि एक मर्द जो है वो असली मर्द तब तक नहीं होता जब तक वो अपनी सास, अपनी माँ, अपनी बहन, अपनी बेटी, अपनी वाइफ, उनकी जो अंडरगारमेंट्स हैं, उनकी जो ब्रा है उसको वो धोकर सुखाए ना। <laughs> मतलब कमाल की बात है, भारत के अंदर और कोई टॉपिक ही नहीं है, किसी चीज़ के ऊपर कोई क्लेश ही नहीं है, समाज में और कोई चीज़ रही नहीं गई है, सब चीज़ें सुधार दी गई हैं। अब सुधारना क्या रह गया है कि औरतों के अंडरगारमेंट्स को धोकर सुखाया जाए एक आदमी के द्वारा, तभी वो एक असली आदमी होता है। इस मूवी में ये समय देखने को मिल रहा है। ये सोच है, ये वाकई में सोच दिखाई गई है। कमाल की बात है यार, मुझे वो देखकर मतलब हंसी आ रही थी, क्या दिखा रहे हो यार तुम लोग। इसमें सोचना चाहिए कि भाई एक, मुझे लगता है कि यार Bollywood वालों के पास ना वो शर्म, वो इज्जत, वो शब्द ही नहीं है। इनके लिए मॉडर्नाइजेशन होना एक तरीके से नंगा होना ही है, लिटरली नंगा होना ही। मतलब एक परिवार के अंदर सारे जो लोग हैं वो अपने निर्वस्त्र हो जाएं, कपड़े उतार दें और एक दूसरे के सामने नंगे घूमें, इनके लिए वही मॉडर्नाइजेशन है। ये नंगा ही तो करना चाहते हैं सोसाइटी को, और क्या ही है। इनको कुछ समझ नहीं आता कि एक इज्जत क्या होती है, एक शर्म क्या होती है, वो क्यों नहीं लेना चाह रहे। मुझे तो हैरानी की बात है जब Ranveer Singh के सामने ये सब चीज़ें हो रही थी, मतलब जो रॉकी है उसके सामने ये सब चीज़ें कह रही है, एक औरत कह रही है कि तुम अंडरगारमेंट्स को, ब्रा को तुम ब्रा नहीं बोल सकते, तुम्हें, तुम कैसे आदमी हो, तो वहाँ पर वो चुप रख दिया गया। भाई आर्ग्यूमेंट भी है वहाँ पर, उसके पीछे लॉजिक भी है, सब चीज़ें होती हैं। अब मुझे वो बोलने में भी घिन आ रही है कि ये सब चीज़ें वो बोला रहे हैं, और नहीं पता है तो तुम जाके एक बार पता करो कि एक आदमी जो है अपनी वाइफ का कितना ध्यान रखता है, उन सब चीज़ों को वो बहुत अच्छे से निभाता भी है। लेकिन तुम यार उस चीज़ को उसकी माँ, उसकी बहन, उसकी बेटी पे क्यों लेके जा रहे हो यार? हद होती है किसी किसी चीज़ की, अपनी सोच को कहीं ना कहीं तो लिमिट दो ना यार। मॉडर्नाइजेशन के नाम पे केवल नंगा होना ही थोड़ा होता है। और इन सब चीज़ों को अगर साइड में हटा भी दें तो अगर सिर्फ सिर्फ बात करें इस मूवी के जो एंटरटेनमेंट के पर्पस पर, तो वो सब चीज़ें कितनी हैं। तो मैं सच कहूँगा आप लोगों को Ranveer Singh ही, यानी जो रॉकी है, वो ही किरदार जो वो आपको पसंद आएगा। मुझे लगता है कि एक उसी इंसान ने इस मूवी को आगे बढ़ाने की कोशिश की है।
ह्यूमर पे, थोड़ी बहुत कॉमेडी है जो इस मूवी में, परफॉर्मेंस जो है। बाकी Alia Bhatt में यार एक डांस है जिसमें वो जो दुर्गा पूजा होती है तो वहाँ पर उस पूजा में जिस तरीके का परफॉर्मेंस जो हमें देखने को मिल रहा है वो कहीं से भी मुझे नहीं लगा कि यार ये रियल है, वो एक इतना फेक उस परफॉर्मेंस में मुझे लगा है। और Alia Bhatt की परफॉर्मेंस आप मैंने जो ब्रह्मास्त्र में देखी, इस मूवी में देखी, मुझे कहीं पर भी कोई फ़र्क नज़र नहीं आया। बाकायदा बस इस चीज़ के कि हाँ भाई Alia Bhatt इसके अंदर बंगाली बोल रही है और उसके अलावा कुछ भी नहीं, वही सेम जो है वही वो मतलब परफॉर्मेंस लग रही है, वही सेम किरदार लग रहा है। मूवी में कॉमेडी है थोड़ी बहुत है, गाने मुझे इतने कुछ खास पसंद नहीं आए। तो देखो मेरी तरफ से तो इस मूवी को मैं देना चाहूँगा थ्री आउट ऑफ टेन। बाकायदा जो इस मूवी में आपको कंटेंट जो परोसा जा रहा है, जो मानसिकता आपको परोसी जा रही है, इस चीज़ से थोड़ा सचेत रहिए कि आप लोगों को ये बनाने की क्या कोशिश कर रहे हैं। डेफिनेटली मूवी की जो भी मूवीज़ आती हैं उनका प्रभाव पड़ता है समाज के ऊपर। बहुत सारे जो लोग हैं उनको समझ नहीं आता कि यार इस मूवी में एक्चुअल में क्या बता दिया गया और वो उसी चीज़ को फॉलो करने लग जाते हैं। किसी का शोषण हो रहा है उसको पता नहीं होता, उसका वास्तव में शोषण हो चुका होता है। तो ये सब चीज़ें जानने की बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।